Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन हम पढ़ने वाले हैं हमारे 8th standard के लिए Geography सब्जेक्ट का चैप्टर नंबर 9 में लेकर आ चुका हूं, जिसका नाम है Map Scale. तो आज हम इस चैप्टर का लेक्चर नंबर 2 आपके लिए लेकर आ गए। तो दोस्तों, ये जो चैप्टर है हमारा, हमने देखा था स्टार्टिंग में, हमने लेक्चर नंबर 1 की शुरुआत की थी, तो हमने देखा था कि कितना जरूरी है ये चैप्टर पढ़ना, क्योंकि देखो मैप्स जो होते हैं वो हमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगते हैं या फिर हम मानते हैं। क्यों मानते हैं? क्योंकि अगर मैप हमें नहीं पता रहेगा तो हम जज नहीं कर सकते कि इंडिया ऐसा है, अमेरिका ऐसा है, इंग्लैंड ऐसा है, बांग्लादेश ऐसा है, पाकिस्तान ऐसा है। Because with the help of map we come to know कि ये पाकिस्तान हमारे इस तरफ है, हमको पता चला कि बांग्लादेश इस तरफ है, नेपाल इस तरफ है, ऊपर चाइना है, इधर अफगानिस्तान है, और वेस्ट में जाओगे तो बहुत सारी कंट्रीज है। ये हमें कैसे पता चला? समझ में आ रहा है? आप आज के दिन में जानते हो कि हमारा इंडिया का मैप ऐसा दिखता है, समझते हो ना? तो वो कैसे पता चला? वो मैप के थ्रू पता चला। That's why the map is very important. लेकिन मैप इंपॉर्टेंट है, लेकिन उसके लिए एक और चीज इंपॉर्टेंट है जो कि उसको स्केलिंग करना। कल मैंने आपको एक्सप्लेन किया था, generally there are 3 types of map scale, that is verbal तरीके से हम लोग स्केलिंग कर सकते हैं उसको, ठीक है, या फिर एक न्यूमेरिकल स्केल होता है न्यूमेरिकल वैल्यू के साथ, और एक तीसरा जो हमने डिस्कस किया था ग्राफिकल स्केल। आज उसी को एक्सपांड करेंगे, जैसे कि हमारा जो आज का टॉपिक है वो है दोस्तों graphical scale and its importance, ठीक है। तो ग्राफिकल स्केल के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं, ग्राफिकल स्केल एंड इंपॉर्टेंस, उसका क्या इंपॉर्टेंस है वो हम लोग देखेंगे। तो सबसे पहली बात आपको मैं वापस से याद दिलाना चाहूंगा कि what do you mean by scales. जैसे हमने कल के दिन डिस्कस अगर किया था तो आप एक चीज जानते हो कि समझ लो कि यहां पे आपका कोई जगह है जैसे मुंबई, ठीक है, और यहां पे कोई जगह है समझ लो इधर पे लगभग है पुणे, ठीक है ना, यहां पे एक जगह है पुणे। अब मुझे बताना है मुंबई से लेके पुणे कितना दूर है, तो मैं क्या बताऊंगा मैप में। अब मैप तो हमारा इतना छोटा सा ही होगा, समझ लो ये हमारा मैप है महाराष्ट्र का, ये हमारा मैप है। अब मैप तो छोटा सा ही है, तो मुझे छोटे से मैप में मुंबई से पुणे का डिस्टेंस बताना है। तो समझ लो हम मान लेते हैं कि मुंबई से जो पुणे का डिस्टेंस है अप्रॉक्सीमेटली मैं मान लेता हूं कि चलो 200-250 किलोमीटर है, चलो 300 किलोमीटर मान लेता हूं, मुझे पता नहीं है कितना है, ठीक है, I don't know, लेकिन आप लोग कमेंट कर देना कि एग्जैक्टली कितना है। लेकिन मैं मान लेता हूं कितना है कि मुंबई से पुणे का जो डिस्टेंस है वो कितना है, 300 किलोमीटर है। यहां से 100 किलोमीटर ऐसा, 200 किलोमीटर ऐसा, मतलब टोटल मिला के कितना है 300 किलोमीटर है, ये मैंने मान लिया, ठीक है। तो 300 किलोमीटर है, तो 300 किलोमीटर मैं मैप में कैसे रिप्रेजेंट करूंगा, मुझे तकलीफ हो जाएगी 300 किलोमीटर मुझे मैप में रिप्रेजेंट करना है तो। तो अब 300 किलोमीटर लंबा तो मैं मैप बना नहीं सकता, तो उसके लिए मुझे एक शॉर्ट वैल्यू की जरूरत पड़ेगी। तो हमने देखा था कि तीन टाइप के स्केल होते हैं। तो पहला हमने देखा था वर्बल स्केल। तो वर्बल, वर्बल स्केल में हम लोग क्या बता सकते हैं कि 1 centimetre is equal to 100 kilometre, मैं ऐसा बोल देता हूं। तो उसके हिसाब से 1 सेंटीमीटर 100 किलोमीटर है, तो हम लोग को तो कितना बताना है, टोटल 3 सेंटीमीटर ही बताना है। 300 है ना, 100 प्लस 200 300 है, तो 300 किलोमीटर के लिए मुझे सिर्फ 3 सेंटीमीटर बताना पड़ेगा। मतलब मैप में मैं यहां से यहां एक लाइन ड्रॉ कर दूंगा और लिख दूंगा 3 सेंटीमीटर की दूरी पे, 3 सेंटीमीटर की दूरी पे, तो मुझे पता चल जाएगा कि मुंबई से पुणे 3 सेंटीमीटर की दूरी पे है। तो 3 सेंटीमीटर की दूरी का मतलब क्या होता है, 1 सेंटीमीटर मतलब 100, तो 3 सेंटीमीटर मतलब कितना हो जाएगा, 300 किलोमीटर, 3 सेंटीमीटर मतलब 300 किलोमीटर हो जाएगा। समझ में आ रहा है? इस प्रकार से मैपिंग करते हैं। फिर हमने दूसरा वाला देखा था दोस्तों, अगर आपको याद होगा न्यूमेरिकल स्केल, ठीक है, न्यूमेरिकल स्केल में हमने देखा था, उसको हम लोग रेशियो के फॉर्म में लिख सकते हैं कि वन रेशियो, इसको मैं लिख दूंगा वन रेशियो टेन लाख, ठीक है, वन रेशियो क्या हो जाएगा, ये टेन लाख हो जाएगा। कैसे हुआ टेन लाख? ये हंड्रेड किलोमीटर का ये टेन लाख कैसे हुआ? क्योंकि आपको पता है कि हंड्रेड किलोमीटर है, एक किलोमीटर मतलब वन थाउजेंड मीटर होता है, वन थाउजेंड में तीन जीरो होते हैं, लिख दिया तीन जीरो, और एक मीटर मतलब सौ सेंटीमीटर होता है, मतलब सौ सेंटीमीटर में दो जीरो होते हैं, तो दो जीरो और लिख दिया तो बन गया है ना दस लाख, ठीक है, समझ में आ रहा है, क्लियर है? तो उसी के हिसाब से यहां पे चीजें लिखी गई है, ठीक है। अब तो वन, वन इज टू कितना हो गया, टेन लाख हो गया, one is to ten lakh हो गया। अब टेन लाख के हिसाब से अगर मैं बात करूं तो वन, अ, रेशियो टेन लाख के हिसाब से हमारा ये एक, अ, न्यूमेरिकल स्केल बन जाएगा। हम लोग बता सकते हैं कि वन रेशियो टेन लाख में है। और एक तीसरा था हमारा ग्राफिकल स्केल। तो ग्राफिकल स्केल में हम लोग कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, ग्राफिकल स्केल में हम लोग कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, आपको याद होगा कि समझ लो कि आपका इस प्रकार से आपको ड्रॉ करना होता है। यहाँ पे, यहाँ से आपका समझ लो जीरो शुरुआत हो रहा है, तो जीरो हो गया, कितने का गैप है, one centimetre is equal to hundred kilometre, तो यहाँ पे जीरो है तो ये हंड्रेड किलोमीटर हो जाएगा, ठीक है, ये टू हंड्रेड किलोमीटर हो जाएगा, थ्री हंड्रेड किलोमीटर हो जाएगा, ठीक है, वैसे ही ये फोर हंड्रेड किलोमीटर हो जाएगा। इस प्रकार से चीजें चलती है, मतलब इतना इतना गैप होना चाहिए। और यहाँ पे उसका लगभग फिफ्टी परसेंट आप कर दो तो जीरो से लेके ये फिफ्टी किलोमीटर या हंड्रेड किलोमीटर ऐसा आप इस साइड से दे सकते हो। तो इस प्रकार का जो स्केल बनता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ग्राफिकल स्केल बनता है, ठीक है। तो ग्राफिकल स्केल की अगर मैं बात करूं कि ये कब बनाया जाता है, ग्राफिकल स्केल को तब बनाया जाता है जब हमें कोई भी मैप को एनलार्ज करना हो या फिर उसके साइज को चेंज करना हो। जैसे कि हमारे पास इंडिया का मैप है तो हमारे इंडिया का मैप हमारे ए फोर के शीट्स में मिल जाते हैं। आप, आप स्टेशनरी पे खरीदने जाना तो आपको इस प्रकार से इंडिया का मैप जो है, ठीक है, इस प्रकार से इंडिया का ये जो मैप है ये ऐसा मिल जाएगा। समझ लो ये इंडिया का मैप है, तो ये इतना छोटे पेपर के अंदर आपको एक मैप मिल जाता है। तो एक्चुअल में तो हमारा इंडिया बहुत बड़ा है ना, लगभग हजारों किलोमीटर लंबा है, कश्मीर से कन्याकुमारी, ईस्ट से वेस्ट अगर जोड़ोगे या फिर नॉर्थ से साउथ अगर जोड़ोगे तो आपको बहुत बड़ा मैप दिखेगा, मतलब हमारा इंडिया का। लेकिन उसके हिसाब से हमारा ये तो बहुत छोटा है, तो हमने क्या किया है, स्केलिंग किया है। जैसे हम लोग कोई बड़ा चीज नहीं बना पाते तो उसका स्केल कर देते हैं, ग्राफ बनाते हैं, आपको याद होगा one centimetre is equal to one unit ऐसा लिख देते हैं हम लोग। ग्राफ पेपर में बनाते हो ना, ग्राफ मैथ में, मैथ्स में बनाया होगा, तो हम लोग स्केल कर देते हैं। स्केल करना इसलिए जरूरी हो जाता है कि हम कोई भी बड़े चीज को छोटा कर सकते हैं, छोटे चीज को बड़ा कर सकते हैं उसके हिसाब से। तो जब ऐसा कुछ करना होता है, ये प्रोसेस के दौरान हम लोग क्या यूज करते हैं, ये ग्राफिकल स्केल जो है इसका इस्तेमाल करते हैं। और इसको करने के बहुत सारे मेथड्स है, ठीक है ना। अब मेथड्स की अगर मैं बात करूं, जैसे कि मैं, मेरे को रिड्यूस करना है, उसकी साइज कम करनी है, या फिर मुझे एनलार्ज करना है, बड़ा करना है, तो मेरे पास ऐसे कई सारे मेथड्स है, ठीक है। तो नॉर्मली क्या होता है, एक तरीका यह है कि सबसे पहले आप क्या करो, वो जो मैप है उसका एक फोटो खींच लो या फिर फोटो कॉपी बना लो, जेरोक्स बना लो, और उसकी साइज को जो है वो जूम कर सकते हो या फिर उसको जूम आउट कर सकते हो। जूम इन जूम आउट करोगे तो उसकी साइज जो है ऑटोमेटिकली बड़ी हो जाएगी या फिर उसकी साइज जो है वो ऑटोमेटिकली छोटी हो जाएगी, छोटी हो जाएगी, ठीक है ना। और जब मैप को रिड्यूस किया जाता है या फिर एनलार्ज किया जाता है दोस्तों, तो ये जो तरीका है ये जो मेथड है हमारा, इसमें क्या होता है कि जो वर्बल एंड जो न्यूमेरिकल स्केल है ना वो चेंज नहीं होगा। जैसे कि मैंने लिखा हुआ है, ये मैप है मेरा, समझ लो ये मैप है, इसमें मैंने लिखा हुआ है कि थ्री सेंटीमीटर है, ये तीन सौ किलोमीटर है, ये आपको समझ में आ रहा है दोस्तों। तो इसको अगर मैं जूम इन करूंगा या फिर जूम आउट करूंगा तो ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, ये मैप छोटा बड़ा नहीं होगा, ये मैप का साइज जो है ना, ये नंबर जो लिखे हुए हैं उसमें जो वर्डिंग्स लिखे हुए हैं, ये जो वैल्यूज लिखे हुए हैं, उसकी साइज छोटी हो जाएगी। जैसे हम लोग कोई भी फोटो को जूम करते हैं, जैसे आप मेरी, मेरी एक फोटो खींच लो ऐसे और जूम करो तो आपको मेरे थोड़े बहुत पिंपल्स नजर आ जाएंगे, ठीक है ना, यहाँ पे थोड़ा बहुत दाग धब्बा है वो नजर आ जाएगा आपको, ठीक है। तो इससे क्या हो गया कि मैं चेंज हो गया क्या, मेरा, मेरा शक्ल चेंज हो गया क्या जूम करने से, या फिर आप मेरा फोटो कॉपी निकालोगे तो आप मेरा शक्ल चेंज कर पाओगे क्या, नहीं। लेकिन उससे ये पता चलेगा हमें कि अंदर के डिटेलिंग्स क्या है और साथ ही में ये जो वैल्यूज होंगे उसकी साइज छोटे होंगे। अभी आप ये इतना बड़ा दिख रहा है आपको, one is to ten lakh जो मैंने लिखा है ये इतना बड़ा दिख रहा है। जब आप इसको बड़ा कर दोगे तो ये शायद ऐसा दिखेगा, one is to ten lakh, ये इतना बड़ा दिखेगा आपको, समझ में आ रहा है, इस प्रकार से बड़ा बड़ा दिखेगा। लेकिन उसको आप छोटा कर दोगे तो शायद इतना छोटा दिखेगा, one is to ten lakh, आपको ये दिख रहा भी नहीं होगा, इतना छोटा लिख रहा हूं मैं। तो आप क्या करोगे, जब आपने जूम इन जूम आउट किया तो आपका जो दो वैल्यू था, वर्बल वाला और न्यूमेरिकल स्केल का वैल्यू, ये सिर्फ छोटे बड़े हो सकते हैं दिखने में, दिखने में छोटे बड़े दिखने में हो सकते हैं, लेकिन इसका वैल्यू चेंज नहीं होगा। लेकिन ये ग्राफिकल स्केल जो होता है इसका वैल्यू जो है वो चेंज होता है। यही चीज मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं। बट ग्राफिकल स्केल में क्या होता है कि जो स्केल होता है वो चेंज होता है according to the size of map. जो मैप हमें दिया होता है, जो बनाते हैं हम लोग मैप, वो मैप के हिसाब से उसका जो एक्चुअल स्टाइल है वो क्या होता है, चेंज होता है। और जो फॉन्ट साइज होता है, वर्बल और न्यूमेरिकल स्केल का जो फॉन्ट साइज होता है वही सिर्फ चेंज होता है, लेकिन वैल्यू चेंज नहीं होता है, ठीक है। और इसीलिए ये जो ग्राफिकल स्केल होता है, ग्राफिकल स्केल, इसका इस्तेमाल किया जाता है एटलस वगैरह में। आपको पता है ना एटलस क्या होता है, एक बड़ा सा बुक होता है एनसाइक्लोपीडिया जैसा, ठीक है ना, एक बड़ा सा बुक होता है एटलस, उसमें मैप्स बहुत सारे बने होते हैं। ये हम लोग बचपन में ना एटलस लेके ना उसमें कंट्रीज ढूंढने का काम करते थे, कौन सी कंट्रीज किधर है, बहुत बचपन में बहुत मजा किया है वैसा। तो एटलस वगैरह होता है जिसमें मैप्स होते हैं, अलग अलग ज्योग्राफिकल फीचर्स होते हैं, और साथ ही में आपको पता है वॉल मैप्स होते हैं। बड़े बड़े घर में जाओगे या फिर ऑफिस में जाओगे तो ऐसे बड़े बड़े मैप लगे होते हैं। आप पुलिस स्टेशन वगैरह जाना कभी, मतलब जाना तो मत ऐसा, लेकिन अभी जरूरत पड़ी अगर जाने की तो आपने देखा होगा बड़े बड़े मैप्स होते हैं। अगर आप महाराष्ट्र में रहते हो तो महाराष्ट्र का बहुत बड़ा मैप रहेगा, इंडिया का एक बड़ा मैप रहेगा। तो बड़ा बड़ा मैप जो होता है दीवार के ऊपर लगा होता है, वॉल मैप्स बोलते हैं। तो ये उसी में जो नीचे की तरफ आप देखोगे ना मैप में, मैप में नीचे की तरफ देखोगे तो आपको इस प्रकार ग्राफिकल स्केल बना हुआ वहां पे दिखाई देगा, और वो ये बताता है कि कहां से कहां का डिस्टेंस कितने का रेशियो रखा हुआ है, मतलब कितना यहां पे डिस्टेंस रखा हुआ है, सिक्सटी किलोमीटर का रखा हुआ है या फिर हंड्रेड किलोमीटर का रखा है, फिफ्टी किलोमीटर का, टेन किलोमीटर का, जो भी है वो आपको वहां पे पता चलेगा। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो ये था हमारा पहला टॉपिक ग्राफिकल स्केल। और इसमें एक और चीज है, जैसे कि क्वेश्चंस आपको एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। नॉर्मली कुछ भी डिस्टेंस दिया रहेगा, जैसे मैंने मुंबई का पुणे बताया, वैसे कुछ भी डिस्टेंस दिया रहेगा और आपको उस चीज का क्या बताना होता है, वर्बल स्केल बनाना होता है, न्यूमेरिकल स्केल बनाना होता है, ग्राफिकल स्केल। तो आपने अभी इसका बना दिया ना, जैसे मैंने आपको बताया कि मुंबई से पुणे कितना दूर है, तो आपने बोला कि 300 किलोमीटर दूर है, ठीक है। तो मैंने क्या बोला, चलो मैं ले लेता हूं verbal scale 1 centimetre is equal to 100 kilometre, ये अपने मन से आप ले सकते हो, ठीक है ना। पर ज्यादातर जो एक्चुअल में जो रेशियो माना जाता है, जो ज्यादातर जो लिया जाता है, ठीक है, जो डिस्टेंस ऑफ द मैप होता है, ठीक है ना, हमेशा ग्राउंड का डिस्टेंस लिया जाता है, ये तो आपको पता होगा। तो ग्राउंड का डिस्टेंस में वर्बल स्केल में लिया जाता है, वर्बल स्केल में लिया जाता है, जो ज़्यादातर जो लोग लेते हैं वो यहाँ पे एक चीज़ आप अच्छे से ध्यान में रख लेना कि one six, one centimetre is equal to sixty kilometre, इस प्रकार से चीज़ें ली जाती है। वही अगर न्यूमेरिकल स्केल की बात की, न्यूमेरिकल स्केल की बात किया जाए तो न्यूमेरिकल स्केल में ये रेशियो क्या बन जाएगा, वन रेशियो सिक्सटी लाख, क्या बन जाएगा, वन रेशियो सिक्सटी लाख बन जाएगा, ठीक है। और वही अगर ग्राफिकल स्केल की बात किया जाए, ठीक है ना, यहाँ पे लिख देता हूं मैं ग्राफिकल स्केल, ये आप लोग को नोट डाउन कर लेना या फिर स्क्रीनशॉट ले लेना है दोस्तों, मैं आपको टाइम दे दूंगा स्क्रीनशॉट लेने का। तो यहाँ पे जो आपका ग्राफिकल स्केल है वो कैसा बनेगा समझ लो, यहाँ पे आपने कितने का गैप रखा है, 1 सेंटीमीटर का, 60 किलोमीटर का गैप रखा है। तो अगर आप जीरो से शुरुआत कर रहे हो यहाँ पे, ठीक है ना, अगर आप जीरो से शुरुआत कर रहे हो तो हर एक के बीच में 60 किलोमीटर का गैप होना चाहिए, 60, 120, फिर ये 180 समझ लो। और यहाँ पे आपको जो देना है, छोटा रखना है, बड़ा रखना है, जो भी रख सकते हो, तो हाफ का डिस्टेंस ले लो, तो 30, फिर 60, 90 जो भी है आपको लेना है। तो ये किलोमीटर्स में होते हैं, ये जितने भी होते हैं ये किलोमीटर्स में होता है। और इसी चीज़ को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, ग्राफिकल स्केल होता है। वो यहाँ से भी बढ़ सकता है और इस डायरेक्शन से भी बढ़ सकता है। This is known as a graphical scale, ठीक है। तो कोई भी डिस्टेंस का आप तीनों के तीनों वर्बल, न्यूमेरिकल और ग्राफिकल स्केल इस प्रकार बना सकते हो। एक एग्जांपल तो मैंने यहाँ पे भी एक्सप्लेन किया हुआ है, ठीक है। तो इसको स्क्रीनशॉट ले लो। अब हम जा रहे हैं हमारे इस चैप्टर के आखिरी टॉपिक के ऊपर, बहुत ही बेहतरीन टॉपिक है जिसका नाम है दोस्तों small scale and the large scale. तो ये small scale and the large scale क्या होता है, मैप्स की अगर बात करें तो ये हम डिस्कस करेंगे। वीडियो को एंड तक देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। एक ही टॉपिक बचा हुआ है, चैप्टर खत्म हो जाएगा हमारा, देख लो ध्यान से, ठीक है। इसको मिटा दूं, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लिया आपने, अच्छा लगा होगा तो ओके। चलिए मिटा देता हूं। अब आते हैं हम लोग small scale maps and large scale maps के ऊपर, ठीक है। फटाफट से मिटा लेता हूं दोस्तों, फटाफट बने रहना हमारे साथ ध्यान से। चलिए आ जाते हैं हम हमारे टॉपिक के ऊपर। जैसे मैंने बोला कि टॉपिक का नाम है small scale map and the large scale maps. तो यहाँ पे एक चीज आपको देखना पड़ेगा कि नाम से ही आपको कुछ आइडिया मिल जाएगा। क्या बोल रहा हूं मैं, स्मॉल, ठीक है, स्मॉल स्केल मैप। तो स्केल में मतलब मुझे क्या बनाना है, स्मॉल बनाना है, स्मॉल स्केल मैप बनाना है। एंड दूसरा मैंने बोला large scale map, large scale map मतलब स्मॉल स्केल मैप भी है और लार्ज स्केल मैप भी है। तो ये एग्जैक्टली है क्या, सबसे पहले समझने की कोशिश करते हैं। तो नॉर्मली क्या होता है कि जब कोई भी छोटा एरिया दिया होता है, ठीक है ना, जब कोई छोटा एरिया होता है ग्राउंड का, उसको अगर हमें एक बड़े एरिया में कन्वर्ट करके बताना है तो हम लोग क्या बोल रहे हैं कि जब भी कोई स्मॉल एरिया ग्राउंड का होता है उसको हमें क्या करना होता है, लार्ज एरिया कवर करके बताना होता है मैप के ऊपर, तो उसको हम लोग बोलते हैं लार्ज स्केल मैप, ठीक है। स्मॉल एरिया, ठीक है, ये चीज आपको ध्यान में रखना है। क्या बोल रहा हूं मैं कि लार्ज स्केल में क्या होता है, जो एरिया होता है स्मॉल होता है। तो स्मॉल एरिया को मुझे दिखाना है तो हम लोग क्या बनाएंगे, उस चीज को एनलार्ज करके बड़ा करके बताएंगे ना, तो लार्ज स्केल मैप में उसको बनाएंगे। ये चीज ध्यान में रखना है। Small area, large scale map में क्या होगा, लार्ज स्केल मैप में होगा स्मॉल एरिया, ठीक है ना। वही अगर हम लोग बात करें कि ये जो लार्ज स्केल मैप होता है तो इसमें कौन-कौन सी चीजें आ जाती हैं, तो लार्ज स्केल मैप में आ जाती हैं जितने भी स्मॉल सिटीज होती हैं, जैसे छोटे-छोटे शहर होते हैं ना, जिसमें क्या होते हैं, तो सिटी आ जाती है, स्मॉल सिटीज आ गए, विलेजेस आ गए, एग्रीकल्चर फील्ड आ गए, ठीक है ना, स्मॉल सिटीज, ठीक है ना, छोटे-छोटे गांव जो होते हैं, ये सब छोटे एरिया वाले होते हैं, तो उसको एक बड़ा एनलार्ज करके बताया जाएगा, ठीक है ना। एग्रीकल्चर वाले फील्ड जो आ जाते हैं खेत के, ठीक है ना, एग्रीकल्चर फील्ड्स आ जाते हैं। ये कुछ एग्जाम्पल है किसके, लार्ज स्केल मैप के। ये किसकी बात किया मैंने, लार्ज स्केल मैप की बात किया, ठीक है, याद रहेगा ये चीज। और जनरली इसका जो मैप का जो स्केल होता है ना, वो जनरली वन रेशियो टेन लाख के हिसाब से होता है। मतलब इसका जो ग्राफिकल स्केल की बात करें, जीएस मतलब ग्राफिकल स्केल की बात करें, तो वन रेशियो टेन लाख के आसपास रहता है इसका ग्राफिकल स्केल। वन रेशियो टेन लाख के आसपास इसका ग्राफिकल स्केल होता है। तो इस चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, लार्ज स्केल मैप्स बोलते हैं, ठीक है। तो जनरली क्या होता है कि आप एक चीज जानते होंगे, ठीक है, मैं आपको बताऊंगा, लेकिन पहले मैं थोड़ा सा बता दूं, ये हो गया आपका लार्ज वाला, ठीक है, लार्ज स्केल मैप हो गया। वैसे मैं स्मॉल वाला बताऊं, अगर स्मॉल स्केल मैप में क्या होता है, तो उसमें जो एरिया होता है वो लार्ज होता है, लार्ज एरिया रहेगा। तो स्मॉल स्केल मैप में जो एरिया होगा वो लार्ज होगा, इसीलिए इसको स्मॉल स्केल मैप कहा जाता है, क्योंकि ऑलरेडी एरिया बड़ा है तो हम क्या करेंगे, उसको थोड़ा सा मैप में स्केलिंग छोटा करेंगे। जैसे कि आप जानते हो कोई छोटा चीज है तो उसको हम बड़ा करके मैप में दिखा सकते हैं, और कोई बड़ा चीज है तो उसको छोटा करके दिखाएंगे। तो यहाँ पे स्मॉल स्केल मैप में जो एरिया होता है वो क्या होता है, यहाँ पे लार्ज होता है, ठीक है, याद रहेगा ये चीज। ये छोटी छोटी चीजें हैं, बस ये याद रख लो, आपको कुछ टेंशन लेने की जरूरत नहीं। और ये स्मॉल स्केल मैप जो होते हैं, स्मॉल स्केल मैप्स के अगर मैं एग्जांपल की कंसिडरेशन करूं यहाँ पे, तो आपको याद रखना है, जैसे कि अभी हमने डिस्कस किया ग्राफिकल का, तो एटलास वगैरह हमने देखा था, तो एटलास का हो गया एग्जाम्पल, एटलास मैप हो गया, या फिर कोई कंट्री का अगर हम मैप दिखा रहे हैं, कंट्री मैप जो होता है ये हो गया। फिर साथ ही में जो आपका कोई वर्ल्ड का मैप दिखाना है, पूरे पूरे दुनिया में कितना है, तो वर्ल्ड मैप हो गया, ठीक है ना, कॉन्टिनेंट का हो गया, ठीक है ना, जो कॉन्टिनेंट्स होते हैं ना, अलग अलग कॉन्टिनेंट्स, तो इस प्रकार की जो चीजें होती है वो हमें क्या होती है, ऑलरेडी बड़ी होती है ना, उसका एरिया ऑलरेडी बड़ा होता है, क्योंकि कंट्री बड़ा है, वर्ल्ड बड़ा है, कॉन्टिनेंट बड़ा है, तो वो ऑलरेडी बड़ा है, तो उसको छोटा करके दिखाएंगे, इसीलिए उसको स्मॉल स्केल मैप दिखा बोलते हैं, ठीक है, याद रहेगा। और वही इसका मैं एक ग्राफिकल स्केल का रिप्रेजेंटेशन की अगर मैं बात करूं यहाँ पे, तो आपको ये याद रखना है कि ये जो लार्ज स्केल जो होता है, sorry small scale, large scale तो ऑलरेडी पढ़ लिया, तो स्मॉल स्केल जो होता है इसका मैं ग्राफिकल स्केल की बात करूं तो वो होता है दोस्तों जनरली वन रेशियो फिफ्टी लाख, वन रेशियो क्या होता है, फिफ्टी लाख का स्केल होता है। तो यहां पे एक चीज कंसीडरेशन में अगर मैं दोनों को कंपेयर करके दिखाऊं, दोनों को कंपेयर करके आप देखोगे तो आपको कुछ फर्क नजर आएगा कि ये छोटा स्केल मैप है, सॉरी ये लार्ज स्केल मैप है, उसमें एरिया छोटा है, और ये स्मॉल स्केल मैप है, इसमें एरिया बड़ा है। मतलब एक चीज आप डिफरेंशिएट कर सकते हो, मतलब अगर आपको एक डिफरेंशिएट करना है, मैं आपको करके बताता हूं यहाँ पे कि एक लार्ज स्केल मैप है, ठीक है, एक लार्ज स्केल मैप है और दूसरा जो है आपका स्मॉल स्केल मैप, ठीक है ना। इसका मैं क्या करता हूं, एक डिफरेंशिएट करता हूं, देखो ध्यान से, अभी इसका एक मैं क्या करता हूं, छोटा सा डिफरेंशिएट करके दिखाता हूं। देखो अगर आप, आपको समझ में आ रहा है, थोड़ा सा रफ बताऊंगा लेकिन आपको समझ में आएगा। तो लार्ज स्केल मैप में जो एरिया होता है वो स्मॉल होता है, स्मॉल एरिया, ठीक है। स्मॉल स्केल मैप में क्या होता है, लार्ज एरिया। ये आपको डिफरेंशिएट करने के लिए भी पूछ सकता है, difference between the small scale and the large scale map. तो लार्ज स्केल मैप रहेगा उसमें एरिया छोटा रहेगा, स्मॉल स्केल मैप में इसमें लार्ज एरिया रहेगा। साथ ही में कि जो लार्ज स्केल मैप होता है इसमें थोड़ा डिटेल्स ज्यादा होता है, मोर डिटेल, क्योंकि बड़ा है ना तो मोर डिटेल्स होता है। लेकिन स्मॉल स्केल मैप रहेगा तो इसमें क्या हो जाएगा, डिटेल्स कम हो जाएगा, यानी कि लेस डिटेल्स, ठीक है, डिटेल्स कम रहेंगे। और वही अगर मैं बात करूं यहां पे कि एग्जाम्पल के कंसिडरेशन में कि लार्ज स्केल मैप जो था आपका, लार्ज स्केल मैप में एग्जाम्पल क्या है, स्मॉल सिटीज होते हैं। इसमें क्या होते हैं, छोटे छोटे शहर होते हैं, स्मॉल सिटीज हो गए, ठीक है ना, विलेजेस हो गए। इस प्रकार की चीजें जो दर्शाते, दर्शाया जाता है वो आपके लार्ज स्केल मैप से दिखाया जाता है। वही अगर स्मॉल स्केल मैप की बात करें तो उसमें नॉर्मली कंट्री का मैप हो गया, ठीक है, वर्ल्ड का मैप हो गया, कॉन्टिनेंट का मैप हो गया। इस प्रकार से जो मैप होते हैं दोस्तों वो दिखाया जाता है किसमें, यहां पे स्मॉल स्केल मैप में। तो यहां से आप डिफरेंशिएट कैसे कर सकते हो, ठीक है, ये चीज समझ में आ गया। अब एक लास्ट एक डिफरेंस है दोनों के बीच में जो शायद मैं अभी आपको समझाने की कोशिश करूंगा। देखो ध्यान से, जैसे मैंने बोला इसका ग्राफिकल स्केल है वन एस टू टेन लाख और जो स्मॉल स्केल मैप है इसका है one is to fifty lakh. तो आप बोलोगे कि सर ये बड़ा लग रहा है, ये बड़ा लग रहा है, ये वन is to ten lakh ही है जो कि लार्ज स्केल मैप है, और ये one is to fifty lakh है जो कि स्मॉल स्केल है। तो यहाँ पे तो उल्टा तो नहीं लिख दिया आपने, ऐसा सोच रहे होंगे आप, तो ये उल्टा नहीं लिखा है, यही तो एक फंडा है। जैसे कि आप एक चीज समझते हो कि कोई भी फ्रैक्शन ले लो, जैसे कि कोई फ्रैक्शन है फाइव अपॉन टू और दूसरा कोई फ्रैक्शन है फाइव अपॉन थ्री, तो इसमें से बड़ा नंबर कौन सा है, मुझे एक बात बताओ। बड़ा नंबर वो है, आपको दिखने में तो लग रहा होगा कि सर ये बड़ा है, लेकिन ये बड़ा नहीं है, ये बड़ा है। क्यों बड़ा है ये? क्योंकि इसके डिनोमिनेटर में क्या है, टू है। तो जितना छोटा रहेगा उसके डिनोमिनेटर में, रेशियो का मतलब क्या होता है, one is to ten lakh का मतलब क्या होता है दोस्तों, one is to ten lakh का मतलब होता है वन अपॉन टेन लाख, ठीक है, one is to ten lakh का मतलब वन अपॉन टेन लाख, और ये जो one is to fifty lakh है इसका मतलब है वन अपॉन फिफ्टी लाख, ठीक है। समझ में आ रहा है दोस्तों, समझ में आ रहा है? तो डिनोमिनेटर जो छोटा रहेगा, डिनोमिनेटर जो छोटा रहेगा वो एक्चुअल में बड़ा रहेगा। तो मतलब ये नंबर बड़ा है, तो ये नंबर बड़ा है, इसका मतलब ये लार्ज स्केल में ही होना चाहिए था। तो यहां से आपको समझ में आ रहा है यस लार्ज स्केल है, इसीलिए तो ये one is to ten lakh है, और ये स्मॉल स्केल है इसीलिए तो ये one lakh to fifty lakh है। और अगर बढ़ा दो इसको वन इज टू सिक्सटी लाख कर दो, वन इज टू सेवेंटी लाख कर दो, तो ये और छोटा छोटा होते जाएगा। समझ में आ रहा है? तो इसी तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। और यही था हमारा small scale and large scale का टॉपिक। उम्मीद करता हूं कि बहुत बेहतरीन तरीके से आपको समझ में आ गया होगा, डिफरेंस भी समझ में आ गया होगा, दोनों के ग्राफिकल स्केल के भी डिफरेंस आपको समझ में आ गए होंगे। तो बस यही था हमारा आज का वीडियो दोस्तों। उम्मीद करता हूं कि हर चीज आपको क्लियर हो गया होगा। तो स्क्रीनशॉट ले लो, थोड़ा मैं साइड हट जाता हूं।
स्क्रीनशॉट ले लो या फिर आप नोटबुक में नोट डाउन भी कर सकते हैं। तो इसी के साथ ये चैप्टर जो है दोस्तों हमारा समाप्त होता है, जिसका नाम है Map Scale. ऐसे ही गिने चुने चैप्टर्स बचे हुए हमारे एसएसटी में, वो हम लोग कंप्लीट कर देंगे बहुत अच्छी तरीके से। आप लोग बने रहना हमारे साथ, प्यार दिखाते रहना। वीडियो समाप्त होता है, चैप्टर भी समाप्त होता है। तो कैसा लगा है आपको ये वीडियो, हमारे चैप्टर कैसा लगा है, प्लीज हमें कॉमेंट करके बताना, अपनी राय और सजेशन जरूर से देना। वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना एंड शेयर जरूर से कर देना। अपने दोस्तों के साथ शेयर करो वीडियोस, जितना हो सके उतना लोगों को पहुंचाओ, क्योंकि शायद बहुत कम लोग इस चीज को समझ पाते होंगे। तो share to the maximum people. And साथ ही में फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पे आए हो, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.